नमस्कार दोस्तों, Vastu Gyan में आपका स्वागत है। दुकानदारी करने वाले कई लोगों के साथ कभी-कभी ऐसा होता है कि उनकी अच्छी खासी चल रही दुकान अचानक से ठप पड़ जाती है। चलती दुकान का अचानक से ठप पड़ जाना स्वाभाविक नहीं हो सकता। ऐसा किसी की नजर लग जाने के कारण या किसी तांत्रिक के मंत्रों के प्रभाव के कारण हो सकता है। कई बार लोग जलन के कारण तो कई बार आसपास के दुकानदार आपकी दुकान से जल के कारण आपकी दुकान पर कुछ टोना टोटका करा देते हैं। इससे आपकी दुकान की बिक्री में अचानक से गिरावट आ जाती है। आज मैं आपको बताऊंगी कुछ ऐसे उपाय जिन्हें अपनाकर आप अपनी बंधी हुई दुकान को खोल सकते हैं। पहला उपाय, दुकान पर किसी की नजर ना लगे तथा किसी के मंत्रों का प्रभाव ना पड़े, इसके लिए आप एक उपाय कर सकते हैं। इस उपाय को करने के लिए एक मोर पंख की झाड़ू लें और इस मंत्र का उच्चारण करें, ओम हिम्र हिम्र क्री। इस मंत्र का उच्चारण करने के बाद मोर पंखी झाड़ू लें और उससे दुकान की प्रत्येक वस्तु को साफ करें। इस उपाय को करने से दुकान पर किसी की बुरी नजर का प्रभाव नहीं पड़ेगा तथा किसी के मंत्रों का भी प्रभाव आपकी दुकान पर नहीं होगा। दूसरा उपाय, बंधी हुई दुकान को खोलने के लिए आप नींबू तथा हरी मिर्च का प्रयोग भी कर सकते हैं। इस उपाय को करने के लिए शनिवार के दिन एक नींबू और सात हरी मिर्च को अपनी दुकान पर लटका दें। तीसरा उपाय, अगर आपकी दुकान तंत्रों के द्वारा बंधी हुई है तो दुकान को खोलने के लिए आप नाग दमन के पौधे की जड़ का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इस उपाय को करने के लिए नाग दमन के पौधे की जड़ को दुकान के बाहर लटका दें। इसे लटकाने से बंधी हुई दुकान खुल जाती है। चौथा उपाय, दुकान पर किसी की बुरी नजर ना पड़े, इसके लिए आप घोड़े की नाल का भी प्रयोग कर सकते हैं। इस उपाय को करने के लिए एक काले घोड़े की नाल लें और उसे दुकान के मुख्य द्वार पर ठोक दें। मुख्य द्वार पर घोड़े की नाल को ठोकने से किसी की बुरी नजर का असर आपकी दुकान पर नहीं होगा। पांचवा उपाय, बंधी हुई दुकान को खोलने के लिए आप शुकर दंत का भी प्रयोग कर सकते हैं। इस उपाय को करने के लिए एक शुकर दंत लें और उसे अपनी दुकान की दीवार पर इस प्रकार लगा दें कि उस पर सभी की नजर पड़े। छठा उपाय, अगर आपकी दुकान को किसी ने बंधवा दिया है तो इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए शनिवार और मंगलवार को यह उपाय करें। इस उपाय को करने के लिए एक काले घोड़े की नाल लें और इस पर जल छिड़क दें। अब थोड़ा चमेली का तेल लें और उसमें सिंदूर को मिलाकर एक लेप बना लें। अब इस लेप को घोड़े की नाल पर लगा दें। एक काला कपड़ा बिछाकर पटरे पर रख दें। अब एक कटोरी काला उड़द लें और उसे पटरे के सामने रख दें। अब एक लोटे में जल लें और पांच अगरबत्ती लें। अब जल को भी पटरे के सामने रख दें और अगरबत्ती को जला लें। अब हनुमान जी का नाम लें और उनसे प्रार्थना करें करें कि वो आपकी बंधी हुई दुकान को खोल दे। इसके साथ ही अब एक मंत्र का जाप करें, गुरु संगत मेरी भगत चले, मंत्र ईश्वरी वाचा। इस मंत्र का जाप एक हजार आठ बार कर सकते हैं। मंत्र का जाप करने के बाद रखे हुए जल में फूंक मारें। अब काले घोड़े की नाल को अपनी दुकान के सामने लगा दें। जो भी आपकी दुकान पर आए उसकी नजर इस पर जरूर पड़नी चाहिए। अब जल लें और उसे पूरी दुकान में छिड़क दें। बाकी बचे हुए सामान को किसी नदी में प्रवाहित कर दें।
सातवां उपाय, दुकान के ठप पड़ने पर आप लोबान का भी उपयोग कर सकती हैं। नजर उतारने के लिए दुकान में रोजाना लोबान की धूप जलाएं। आठवां उपाय, बंधी हुई दुकान को खोलने के लिए आप अशोक वृक्ष के पत्तों का भी प्रयोग कर सकते हैं। इस उपाय को करने के लिए अशोक के वृक्ष के पत्तों को लें। पत्तों का प्रयोग करने से पहले यह ध्यान दें कि कोई भी पत्ता खंडित ना हो। अब पत्तों को लाकर उन्हें जल में अच्छी तरह से धो लें। अब एक सूती धागा लें और उसे पिसी हुई हल्दी में डालकर रंग दें। अब इस धागे में अशोक के पत्तों को बांध दें और उसे दुकान के मुख्य दरवाजे पर लटका दें। दुकान पर पत्तों को लटकाने से आपकी बंधी हुई दुकान खुल जाएगी। तो दोस्तों, मैंने आपको बताए कुछ उपाय जिन्हें अपनाकर आप अपनी बंधी हुई दुकान को खोल सकते हैं। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।